हेलो फ्रेंड्स, दोस्तों आज हम लोग LCM पढ़ेंगे, जो कि क्या होता है लोएस्ट कॉमन मल्टीपल, या फिर हम इसे कहते हैं लघुत्तम समापवर्तक। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं LCM की डेफिनेशन की। LCM की डेफिनेशन क्या होती है? यह वह संख्या है जो दी गई, वह छोटी से छोटी संख्या जो दी गई सभी संख्याओं से पूरी पूरी विभाजित हो जाए, उसको हम क्या कहते हैं, LCM कहते हैं। अब हम कुछ एग्जाम्पल्स के थ्रू समझ लेते हैं कि हम LCM निकालते कैसे हैं। दोस्तों मैं आज आपको पहले ये बता दूँ कि आज मैं वीडियो के लास्ट में आपको कुछ छोटे-छोटे नियम बताऊँगी जो कि बहुत जरूरी हैं, तो प्लीज आप वीडियो लास्ट तक देखें जिससे कि आप वो छोटे-छोटे नियमों को जान सकें। चलिए अब हम देख लेते हैं कुछ एग्जाम्पल्स। सबसे पहले हमने ले लिया, हमें मान लीजिए हमसे चार और आठ का LCM पूछा गया है कि इसका LCM हम क्या, क्या होगा। तो हम LCM कैसे निकालते हैं, हमने चार और आठ ले लिया। उसके बाद हम छोटी संख्या से शुरू करते हैं, हमने दो से शुरू किया और हमें छोटी संख्या से शुरू करते हुए ये भी देखना है कि ये उससे पूरा पूरा विभाजित हो जाए। तो हमने दो लिया, तो दो से चार दो आया, भाग दिया इसका तो दो आया, फिर दो का आठ में भाग दिया तो चार आया, फिर हमारे पास दो और चार आ गया, फिर हमने भाग दिया दो से, फिर एक आया और दो आया। अब हमें तब तक करना है जब तक कि हमारे सभी संख्याओं में एक एक ना आ जाए। अब हम फिर दो से भाग देंगे, हमारे पास एक और एक आ गया। अब दोस्तों ये तो हमने कर लिया। अब हमसे पूछा LCM क्या होता है, तो ये जो नंबर है जिससे हम डिवाइड कर रहे थे, इन सभी नंबर को जब हम आपस में मल्टीप्लाई कर देते हैं तो वो हमारा LCM निकल आता है। तो इसका LCM क्या होगा, two multiply by two multiply by two, तो कितना हो गया, दो दूनी चार दूनी आठ, तो इसका LCM कितना हो गया, आठ हो गया। ऐसे ही हम एक और नंबर से समझ लेते हैं कि LCM क्या होता है, कैसे निकालते हैं हम LCM। मान लीजिए हमने एक नंबर ले लिया पच्चीस और पंद्रह। हम छोटे से छोटे नंबर से देखना शुरू करते हैं। दो से देखा, शर्त क्या होती है कि ये दोनों उससे विभाजित हो, तो दो से नहीं होंगे, तीन से पंद्रह हो जाएगा लेकिन पच्चीस नहीं होगा, लेकिन हम तीन से विभाजित कर लेंगे, पच्चीस को एज it is लिख देंगे, तीन पच्चीस पंद्रह। अब हम फिर देखेंगे ये किससे विभाजित हो जाएँगे, अब ये पांच से विभाजित हो जाएँगे। इसके लिए हमने आपको डिसेबिलिटी रूल्स पढ़ाए थे इन्हीं चीजों के लिए। तो अगर आपने वो वीडियोस देखे तो आप बहुत आसानी से पहचान लेंगे कि कौन सा नंबर किससे डिविजिबल होता है। नहीं तो आप सबसे पहले उन वीडियोस को देख लीजिए जिससे कि आपको वो रूल्स पता लग जाए। अब हम पाँच से डिवाइड करेंगे तो पाँच और एक, फिर हम पाँच से डिवाइड करेंगे तो पाँच और एक। अब एक एक आ गया नीचे। अब हमें इसका LCM बताना है तो इसका LCM कितना हो गया? Three five multiply by five, तो three multiplied by five multiplied by five कितना आया? पचम पच्चीस, पच्चीस नहीं है पचहत्तर। तो हमारे पास इसका LCM कितना हो गया? पचहत्तर। तो इस तरीके से हम LCM निकाल लेते हैं। दोस्तों, इसके बाद हम आपको एचसीएफ निकालना बताएंगे और उसके बाद हम आपको एक ही क्वेश्चन में एक ही बार करके LCM और एचसीएफ निकालने की शॉर्ट ट्रिक बताएंगे। अब हम जिन नियमों के बारे में बता रहे थे वो उन नियमों को देख लेते हैं। सबसे पहला नियम हमारा ये है, हम स्टार बना रहे हैं क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट नियम है। सबसे पहला नियम ये है कि सबसे छोटी धन पूर्णांक संख्या या पॉजिटिव नंबर सबसे छोटा एक होता है, प्लस वन, या हम वन भी कह सकते हैं। अब हम दूसरे रूल की बात कर लेते हैं। दूसरा रूल हमारा क्या है कि सबसे बड़ी ऋणात्मक संख्या, सबसे बड़ी ऋणात्मक संख्या यानी कि हम निगेटिव नंबर सबसे बड़ा माइनस वन होता है। अब हम आपको तीसरे रूल के बारे में बता देते हैं। तीसरा रूल क्या है कि जीरो ना तो पॉजिटिव नंबर होता है और ना ही निगेटिव नंबर होता है। तो इसी तरीके से हम आपको अपने हर वीडियो में लास्ट में छोटे छोटे नियम्स बताएंगे जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। Thank you दोस्तों, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। Thank you.